हाय फ्रेंड्स, मैं हूं जितेंद्र और आप देख रहे हैं जेके सिकरी व्लॉग्स। मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस नए video में जो कि नाइट राइड से रिलेटेड है। आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं कि रात को बाइक ड्राइव करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप नाइट राइड पे जा रहे हैं तो सब ध्यान रखने वाली बात है वो यह है कि सबसे पहले आप मेक श्योर कीजिए कि जो भी आपकी लाइटें हैं, headlamp, tail lamp, indicator, fog lamp, hazard lamp, वो प्रॉपरली वर्क कर रहे हो। ऐसा ना हो कि आप राइड पे तो निकल गए हैं लेकिन वहां जाके आपको पता लग रहा है कि रात के टाइम कि आपकी लाइटें वर्क नहीं कर रही, तो उसकी वजह से आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो इस प्रॉब्लम को अवॉइड कीजिए और मेक श्योर कीजिए कि आपकी सारी लाइटें वर्क कर रही हो। उसके बाद सबसे जरूरी जो बात है वो यह है कि आप अपनी जो भी आपकी हेडलैम्प, टेल लैम्प और इंडिकेटर्स है उनको प्रॉपरली साफ कर लीजिए, क्योंकि होता क्या है कि उन पर डस्ट पार्टिकल जम जाते हैं जिससे जो बाइक की लाइट की जो एफिशिएंसी है वो 15 से 20% तक कम हो जाती है। जब हम उसको प्रॉपरली साफ कर लेंगे तो आपकी जो लाइट की विजिबिलिटी है उसको आप 100% यूज कर सकते हैं और आप देखेंगे कि आपको जो रोड है वो पहले से बेटर नजर आ रही है और उसकी एफिशिएंसी, लाइट की जो एफिशिएंसीज हैं उसको आप 100% यूज कर सकते हैं और जो आपकी राइड को काफी स्मूथ बनाने वाला है। लाइट को साफ करने के साथ साथ आप ये भी ध्यान रखिए कि आपका जो हेलमेट का वाइजर है उसको भी आप प्रॉपरली क्लीन कर लीजिए और मेक श्योर कीजिए कि उसके अंदर कोई किसी प्रकार के स्क्रैचेस वगैरह ना हो, क्योंकि अगर उसमें स्क्रैचेस होंगे तो सामने से जो लाइटें आएंगी उस हेलमेट पे जब पड़ेगी वो फैल जाएंगी, जिससे आपको देखने में दिक्कत होगी। इससे निपटने के लिए आप दो चीज कर सकते हैं, या तो अपने हेलमेट का जो वाइजर है वो आप चेंज कर दीजिए और अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप नाइट ग्लासेस का यूज कर सकते हैं जो मार्केट में काफी इजीली अवेलेबल है। अगर आप स्टड्स की बात करें तो स्टड्स का जो नाइट ग्लास है वो 100 रुपए से स्टार्ट हो जाता है। नाइट राइड के दौरान हमें इंडिकेटर्स का विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि पीछे से आने वाले व्हीकल्स को यह नहीं पता होता कि हमें लेफ्ट मुड़ना है या राइट मुड़ना है। अगर हमने एकदम से अपनी गाड़ी को लेफ्ट या राइट कर दिया तो हो सकता है कि हमें किसी मिसहैपनिंग का सामना करना पड़े, हो सकता है कोई एक्सीडेंट हो जाए। तो रात को ये ध्यान रखना चाहिए कि जब हम लेफ्ट या राइट मोड़े तो हम इंडिकेटर का यूज करें और ये देख लें कि पीछे वाली गाड़ी का जो डिस्टेंस है वो रीजनेबल डिस्टेंस है और हम इजीली किसी गाड़ी को ओवरटेक करना चाहे तो हम इजीली कर पाए। ये नहीं हो कि हमने इंडिकेटर दे दिया और बस हम राइट या लेफ्ट हो गए एकदम से, क्योंकि उससे पीछे जो आने वाली गाड़ी है उसके बाद जो रिएक्शन टाइम होता है वो काफी कम होता है। और नाइट में आपने एक चीज नोटिस भी की होगी कि जो रात में जो चलने वाली जो गाड़ियां हैं उनकी स्पीड काफी ज्यादा होती है, क्योंकि रोड पे ट्रैफिक काफी कम होता है। तो आप ध्यान रखिए कि रात को इंडिकेटर्स का प्रॉपर यूज करें।
इन सब चीज़ों के बाद जो सबसे ज़रूरी है वो हमारी विजिबिलिटी, कि हम रोड के ऊपर प्रॉपर दिखें, पीछे वाले व्हीकल्स को हम नजर आए। क्योंकि आपने ये फील किया होगा कि रात के टाइम में अगर हमारी बाइक का कलर भी ब्लैक है और हमने डार्क कपड़े पहने हुए हैं तो हमारी जो विजिबिलिटी जो है, जो पीछे वाला व्हीकल हमें देख पाएगा वो काफ़ी कम हो जाएगी। तो हमें मेक श्योर करना चाहिए कि हम जब भी नाइट पे बाइक ड्राइव कर रहे हो तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि भाई जो हमारे कपड़े हैं वो लाइट कलर के होने चाहिए ताकि वो पीछे वाले को इजीली विजिबल हो। उसके अलावा अपनी विजिबिलिटी को बढ़ाने के लिए हम हैजार्ड लैंप यूज़ कर सकते हैं, हम बाइक में Blinkers लगवा सकते हैं और reflective tapes, उसका यूज़ हम पीछे अपने जो लाइटें हैं उसके सराउंडिंग में जो मडगार्ड है उसमें हम कर सकते हैं, अपने हेलमेट पे यूज़ कर सकते हैं उसका। काफ़ी दूर से विजिबल होते हैं, जो हमारी सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है।
एक और बात है कि रात को जब हम गाड़ी कहीं पार्क करते हैं तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम उसकी टेल लैंप ऑन रखें और उनकी हैजार्ड लैंप को जला दें, ताकि पीछे से आने वाले व्हीकल्स को ये पता हो कि साइड में कोई गाड़ी या कोई बाइक पार्क है। अदरवाइज होता क्या है, आपने देखा और सुना भी होगा कि कई बार खड़ी गाड़ी की वजह से बहुत से एक्सीडेंट देखने को मिलते हैं। उसका कारण क्या है? उसका कारण यही है कि उसके अंदर सेफ्टी मेजर्स का लोग यूज नहीं करते। वो पार्क करते समय उसके टेल लैंप या हैजार्ड लैंप को ऑन नहीं करते, जिससे पीछे से आने वाले व्हीकल को ये नहीं पता होता कि साइड में कोई गाड़ी भी खड़ी हुई है। आप जब भी गाड़ी या बाइक पार्क करें तो उसे रोड से बिल्कुल हटा के पार्क करें, ताकि पीछे से आने वाली किसी भी व्हीकल को इनकन्वीनियंस का सामना न करना पड़े, जो रात के टाइम काफी डेंजरस हो सकता है और किसी की जान भी जा सकती है। I hope ये video आपको पसंद आया हो और जो एक्सपीरियंस मैं आपको शेयर किया है वो आपके लिए यूजफुल हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे शेयर करना ना भूलें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे नए नए वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहते हैं।